तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है how to add new Cognito Forms entries in Google Sheets automatically. क्या कर रहे हैं हम इस टॉपिक में, इस वीडियो के अंदर, कि मैं सिखाने वाला हूं कि कैसे आप आपके Cognito Forms की एंट्रीज को ऑटोमेटिकली सेव कर सकते हो, ऐड कर सकते हो अपने Google Sheets में बिना आपको कुछ किए। फॉर्म सबमिट करेगा यूजर और ऑटोमेटिकली वो उसकी डिटेल्स जो उसने फॉर्म में फिल करी हैं वो ऐड हो जाएंगी आपकी Google Sheets में। जी हाँ, it is possible, ये automation की हेल्प से हो सकता है जो हमने सेट किया है Cognito Forms और Google Sheets के बीच में। क्या होगा, जैसे ही Cognito Forms में फॉर्म सबमिटेड होगा वैसे ही Google Sheets के अंदर उसकी डिटेल्स ऐड हो जाएंगी। बट जैसा कि आप लोगों को पता होगा दोनों ही एप्लीकेशंस का आपस में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। सो ये कनेक्शन बनाने के लिए मैंने हेल्प ली एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect. Automation and integration software है और 100 टास्क मंथली फ्री देता है और फ्री में अकाउंट भी आप बना सकते हो। और बेस्ट पार्ट तो यह है इस automation का कि इसको करने के लिए आपको किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स या फिर प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। आप एक नॉन टेक्निकल और नॉर्मल यूजर भी है ना, तो भी इस automation को बहुत इजीली सेट कर सकते हैं। मैं ये automation आपको अभी सेट करके दिखाता हूं, पूरी प्रोसेस बताऊंगा स्टेप बाय स्टेप अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउजर में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com, press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूंगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करेंगे एक्सेस now पर। एक्सेस now पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का dashboard. Okay, right hand side में क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन आएगा, हमें उस पर क्लिक करना होगा। ओके, क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करेंगे, then अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ Cognito Forms to Google Sheets। ठीक है, मैंने नाम दिया है Cognito Forms to Google Sheets। आप जो नाम चाहें वो नाम दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने तो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर एक्शन दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो, एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे Cognito Forms को जब भी कोई यूज़र आके फिल करे तो ऑटोमेटिकली उस यूज़र की डिटेल्स जो उसने फॉर्म में फिल करी है वो ऐड हो जाए एक न्यू रो में हमारी Google Sheets के अंदर। ऐसा करने के लिए मुझे फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज़ करना होगा Cognito Forms को। सर्च किया, चूज़ कर लिया Cognito Forms को। Then trigger event में मैं चूज़ करूँगा न्यू एंट्री। ओके, क्योंकि एक न्यू एंट्री जब हो तब ट्रिगर काम करे, ये मैं चाहता हूँ। Then इस वेबहुक यूआरएल Pabbly Connect ने मुझे दिया, इसको कॉपी कर लूँगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए वेबहुक यूआरएल को जो है वेबहुक यूआरएल की हेल्प से इंटीग्रेट कर दूंगा अपने Cognito Forms को Pabbly Connect से। तो ये है वो फॉर्म जिसका नाम है साइन अप फॉर्म, है ना। और यहाँ पे मैंने date, address, email, phone number और फुल नेम, ये कुल जो है पांच फील्ड्स बनाई हैं। और ये वो स्प्रेडशीट जिसमें चाहता हूँ कि मैं डेटा ऐड हो। तो पहले तो मैं यहाँ पे इनको नाम दे देता हूँ फुल नेम, ओके, फुल नेम, इसके बाद एड्रेस, इसके बाद ईमेल, इसके बाद फ़ोन नंबर, ओके, और क्या है, और डेट, सबमिशन डेट, ठीक है। ये मैंने ये कुल अपनी मैंने एक दो तीन चार पाँच फील्ड्स बना दी हैं, ठीक है, है ना। इनको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो जाए, ओके, ठीक है। बोल्ड कर देता हूँ, साइज़ इनका थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देता हूँ और सेंट्रलाइज कर देता हूँ, ओके, है ना। तो यस, यहाँ पे मैंने पांच फील्ड बनाई है। ये वाली स्प्रेडशीट के अंदर डेटा ऐड हो जाए। जब भी इस फॉर्म को कोई फिल करे, जिस साइन अप फॉर्म को, तो ऑटोमेटिकली इसकी डिटेल्स इस स्प्रेडशीट में ऐड हो जाए। ये मैं चाहता हूँ, तो उसके लिए मुझे इस फॉर्म को इंटीग्रेट करना होगा। उसके लिए मुझे आना होगा अपने कॉग्निटिव फॉर्म्स पे। जैसा कि आप देख रहे हैं दो फॉर्म्स है, रेस रिकॉर्ड और साइन अप फॉर्म। तो मैं साइन अप फॉर्म इंटीग्रेट करना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं इसको ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप अपने अकॉर्डिंग फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। मैंने छोटा सा फॉर्म क्रिएट किया, आपको और भी डिटेल्स चाहिए हो तो आप यहाँ पे एडिट करके इस फॉर्म को एडिट कर सकते हैं, ठीक है। देन मैं क्लिक करूँगा यहाँ सबमिशन सेटिंग्स पे, ओके। सो सबमिशन सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रॉल करूँगा, यहाँ ऑप्शन है post JSON data to website, है ना। इसको मैं ऑन कर दूंगा सबसे पहले तो। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैंने ऑन कर दिया है। ऑन करने के बाद यहाँ पे एंड पॉइंट यूआरएल मांग रहा है, submit entry end point, okay. तो यहाँ पे आपको क्या करना है, pabbly कनेक्ट ने जो आपको वेबहुक यूआरएल दी थी उसको कॉपी करना है और यहाँ पे आके आपको कर देना है पेस्ट, ओके। सो ये यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ सिंपल, ठीक है। देन नीचे आके मैं क्या करता हूँ, इधर पे आके सेव पे क्लिक कर देता हूँ, ओके। सेव पे क्लिक कर दिया है मैंने, ठीक है। सेव हो गई है, मतलब अभी ये फॉर्म इंटीग्रेट हो गया सक्सेसफुली pabbly कनेक्ट से। जैसा कि आप देख रहे हैं वेटिंग फॉर वेबहुक रिस्पॉन्स का ऑप्शन आ रहा है। तो अब उस फॉर्म को जब भी कोई फिल करेगा तो pabbly कनेक्ट उसका डेटा जो है तुरंत कैप्चर कर लेगा। तो चलिए क्या करते हैं, हम फॉर्म को फिल करके चेक कर लेते हैं। एक बार मैं इसका नाम चेंज कर देता हूँ, नाम चेंज हो गया इसका। आ, हमारा फॉर्म है sign up form, okay, sign up form, ठीक है। मैंने नाम चेंज कर दिया, ठीक है। देन सेव पे क्लिक कर देता हूँ और इस फॉर्म की जो लिंक है यूआरएल उसको कॉपी करके मैं क्या करता हूँ, एक न्यू टैब में ओपन करके एक यूज़र बन के उस फॉर्म को फिल करता हूँ। देन हम चल के चेक करेंगे कि इसकी डिटेल्स pabbly कनेक्ट के पास पहुँचती हैं या नहीं। तो मैंने एक न्यू टैब में वो फॉर्म ओपन कर लिया है, ठीक है। साइन अप फॉर्म हमारा जैसा कि आप देख रहे हैं, name, last name, address, phone number, email, current date, ठीक है। तो मैं फॉर्म को फिल कर देता हूँ। मान लीजिए डेनियल्स जो नाम का मैं कोई इंसान हूँ और ये मेरा एड्रेस है और ये मेरा फ़ोन नंबर है और ये मेरा ईमेल एड्रेस है और आज की करंट डेट मैं यहाँ पे डाल देता हूँ फोर्टीन ऑफ मार्च है, ओके। सो मैं क्या करता हूँ, इसको सबमिट कर देता हूँ इस फॉर्म को। देन मैं चल के चेक करूँगा pabbly कनेक्ट के बाद इस फॉर्म की डिटेल्स पहुँचती है कि नहीं। So yes, points submitted in your record, okay. So यहाँ पे फॉर्म हमारा सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है तुरंत हमारे पास, है ना। नेम, फर्स्ट नेम जो है डेनियल्स जो वगैरह जितनी भी हमने डिटेल्स फिल करी थी, एड्रेस और हमारा जो भी हमने फॉर्म वहाँ पे बनाया था, फ़ोन नंबर, ईमेल और डेट, सारी की सारी डिटेल्स हमारे पास कैप्चर हो गई हैं। अब मैं चाहता हूँ कि ये सारी डिटेल्स मेरी Google Sheets में ऐड हो जाएं, तो मैं Pabbly कनेक्ट को ऑर्डर दूंगा कि आप ये सारी डिटेल्स Google Sheets में ऐड कर दो। उसके लिए मुझे क्या करना होगा, Google Sheets सर्च करना होगा। सेकंड एप्लीकेशन में सर्च करके चूज़ कर लेता हूँ, Google Sheets को मैंने चूज़ कर लिया है। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करना होगा ऐड न्यू रो को, देन कनेक्ट पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए। उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, then connect with Google Sheets पे। देन वो गूगल अकाउंट चूज़ कर लूँगा जिस गूगल अकाउंट में वो Google Sheets मौजूद है, तो आशी राय वाला वो गूगल अकाउंट है। कंटिन्यू पे क्लिक करूंगा। Don't worry, Pabbly Connect is hundred percent safe. Okay, so क्या नाम है शीट का, कॉग्निटो फॉर्म्स रिस्पॉन्स नाम है शीट का। तो इस नाम की शीट मुझे सबसे पहले सेलेक्ट करनी होगी अपने Pabbly कनेक्ट में। सो यहाँ पे सिलेक्ट स्प्रेडशीट का ऑप्शन आया है, यहाँ पे मुझे सिलेक्शन करना है जिसका नाम है कॉग्निटो फॉर्म्स रिस्पॉन्स। जैसा कि आप देख रहे हैं यही नाम है, अगर और कोई नाम होता तो मैं यहाँ पे सर्च कर सकता था, ठीक है, है ना। और यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं कई सारे नाम है, तो ये मेरी स्प्रेडशीट के नाम है जो भी मेरे गूगल अकाउंट में मौजूद हैं, दैट्स वाई यहाँ पे शो हो रहे हैं। ओके, कॉग्निटो फॉर्म्स रिस्पॉन्स को मैं चूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। Then select sheet, okay sheet one है, okay so by default selected है क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। देन आ जाता है full name, address, email, phone number, submission date. Okay, ये पांच फील्ड आई हैं क्योंकि मैंने पांच ही कॉलम बनाए हैं। अगर मैं दस बनाता तो यहाँ पे दस फील्ड आती। अब मुझे इनके अंदर डेटा ऐड करना है। फुल नेम मुझे कहाँ से मिलेगा, कॉग्निटो फॉर्म में फिल किया है यूज़र ने फुल नेम, तो कॉग्निटो फॉर्म के डेटा से मिलेगा। अब मुझे ये वाला जो डेटा है, ये वाला जो डेटा है, जैसे कि ये फुल नेम मुझे चाहिए अपना डेनियल्स जो वाला, सो ये वाला जो डेटा है मुझे मुझे क्या करना पड़ेगा, मुझे ऐड करना पड़ेगा यहाँ पे। तो उसके लिए मैं एक टेक्निक का यूज़ करूँगा जिसका नाम है मैपिंग। चलिए करके दिखाता हूँ आपको। फुल नेम की ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, नीचे ऑप्शन आया कॉग्निटो फॉर्म्स का, क्लिक किया तो सारा डेटा ओपन हो गया कॉग्निटो फॉर्म से मिला हुआ। फुल नेम देख के क्लिक करके ऐड कर देना है, सिंपल। इसी को कहते हैं मैपिंग, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। ऐसे ही एड्रेस के साथ भी करना है। ब्लैंक फील्ड पे क्लिक किया, कॉग्निटो फॉर्म पे गए, एड्रेस फाइंड किया, कहाँ है, ये रहा एड्रेस। ओके, सारा का सारा एड्रेस हमने यहाँ पे मैप कर दिया, ठीक है। ईमेल, ईमेल भी इसी तरीके से मैप कर देंगे। कहाँ है ईमेल, ईमेल, ईमेल कहाँ पे है ईमेल, ओके सो ईमेल ये रहा, ठीक है, क्लिक करके ऐड कर दिया, सिंपल। फ़ोन नंबर के साथ भी सेम चीज़ करेंगे। फ़ोन नंबर कहाँ है, ओके सर्च कर लेंगे फ़ोन नंबर को। ओके सो यहाँ पे अगर कोई चीज़ मिलती नहीं है तो आप यहाँ पे सर्च कर लीजिए, ये आ गया फ़ोन नंबर, क्लिक करके ऐड कर दिया, सिंपल। मैप करना बहुत ज़रूरी है, मैप करेंगे तभी ऑटोमेटिकली होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। सबमिशन डेट आप यहाँ पे जो है मैप कर दीजिए, है ना, डेट ये रही, है ना, करंट डेट हमारी, क्लिक करके ऐड कर दिया, सिंपल। देन आप क्लिक करूंगा save and send test request पे, तो जैसे ही सेव एंड सेंड पे क्लिक करूंगा ऑटोमेटिकली यहाँ पे एक न्यू रो में जो है डेटा ऐड हो जाएगा Pabbly कनेक्ट के अंदर जो भी फॉर्म की डिटेल्स थी वो। ओके सो मैंने क्लिक किया save and send test request में, सक्सेसफुली रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। चल के चेक करते हैं। सो यस, यहाँ पे बिल्कुल एकदम सही डिटेल्स के साथ हमारे सामने डेटा आ गया है। मैं इनको दिखा देता हूँ आपको, है ना, full name, address, email, phone number, submission date, पूरी सारी डिटेल्स आ गई हैं हमारे पास और मैंने अपना automation सक्सेसफुली सेट कर दिया है। सिंपली सेव पे क्लिक कर देना, ये automation यहाँ पे सेट हो गया, आपका काम खत्म। अब सॉफ्टवेयर का काम चालू। अब सॉफ्टवेयर ये सब करने लगेगा। जब भी आपका फॉर्म कोई सबमिट करेगा, कॉग्निटो फॉर्म को जब भी कोई सबमिट करेगा तो ऑटोमेटिकली उस फॉर्म को सबमिट करने वाले की डिटेल्स ऐड हो जाएंगी आपकी Google Sheets में, जैसे कि हमारे सामने ये डिटेल्स ऐड हुई हैं, है ना। और ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly कनेक्ट की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, आपको जाना है, उस लिंक पर क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly कनेक्ट की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स।